कुलू शेयर के एक परिवार का जीवन बसल बड़ी कर्शनाईयों में हो रहा है। कुलू शेयर के लोरन में गुपालदास का परिवार कस्टों में जीवन प्यतीत कर रहा है। गुपालदास और उसके परिवार के 16 से एक कमरे में जीवन जीने को मजबूर है। गुपालदास का घर भी जर-जर हालत में है। गुपालदास मजदूरी कर अपना और परिवार का पेट पाल रहा है। गुपालदास का घर भी जर-जर हालत में है। उसकी पतनी और दो बच अच्छे मानसिक रूप से अक्षम है और माता-पिता बिमार है। गुपालदास की हालत खुद भी ठीक नहीं है। गुपाल ने बताया कि उनके परिवार का गुजारा चलाने के लिए धन नहीं तो वे घर का काम कैसे शुरू करेंगे। मेरे पास उतना पैसा नहीं है, मैं कहां से बनाओंगा। और माबाबी दाखिल है। और मेरे बड़ी मुश्किल से गुजारा करता हूं, ज्याइडी जूरी कमाता हूं और ज्यादा बोट जुछाएं सकता हूं, आप खुद ही मेरे जखम है। और लाड़ी बच्चे बिमार बिमुरत है कभी बच्चों कभी हालत बड़े कराब है। और घर बनाने के लिए मैं कोई सुब्दा मिल जाती तो बहुत अच्छा होता और बहुत सुब कामना ही हो गया। हम एक ही कमरे में रहते हैं, माब बाब और चार बच्चे हम छे परिवार हैं, एक ही कमरे में रहते वहीं गोपाल के प्रोसी शिरुराम ने बताय कि गोपाल का परिवार बड़े कष्टों में जीवन ब्यतीत कर रहा है आसपास के लोग इन्हें जरूरत की चीज़ें देते हैं इसी से उनका गुशारा चल रहा है सरकार को गोपाल की कोई ना कोई मदद जरूर करनी चाहिए उनकार की गोपाल का घर बनाने के लिए प्रशाशन को कोई रास्ता निकालना चाहिए मुश्कल हो जाता है तो अब जो इन्हें जो है अमरित योजना के अतरगत जो है सरकार की ओर से भी कुछ राशी सब्कृत हुई है प्रन्तु इनके पास अपना मकान बनाने के लिए पैसा नहीं है क्योंकि सरकार की योजना है कि जब तक ये अपने पिल्लर आदे खड़ा या कोई कार्या शुरू नहीं करेंगे तो इनको मकान बनाने के लिए फस्ट इंस्टालमेंट नहीं दी जाएगी वहीं गौपाल की मदद के लिए आगयाई कार्सेवा दल संस्टा के अधेख्ष मनदीब स्ग ने बताया कि गौपाल की हालत काफी खराब है कार्सेवा दल को जैसे अस परिवार के बारे में पता चला तो वे इसकी मदद को तयार हुए संस्था दोरा इस परिवार को जुरुत का समान दिया गया और हर महीने का राशन भी संस्था इस परिवार को देती है प्रति दिन एक लिटर दूद भी इस परिवार को संस्था की ओर से दिया जाएगा गोपाल दास ने सरकार से मदद की गुहा लगाई है हर तरह की संबब मदद राशन की विरस्ता बिस्तरा अलमारी पेटी हो गया है और हमेशा इस परवार के लिए आगे भी इसी तरह से समान महिया करवा के या इनको किसी तरीके से राशन परमेनेंट लगवा के और एक सरस्ता की तरफ से दूर जो ऑस्पिडल में जाता है तो उ रोज पच्चों के लिए आज सरस्ता की तरफ से इनको लगा दिया जाएगा